कि तीन गंटे से तयार हो कि साथियों जैसा कि आप जानते हैं आज ग्रह मंत्री ने सर्वद अलिया बैठक बुलाई थी मनिपूर के बारे में बैठक अभी अभी खतम हुई है और कॉंग्रेस पार्टी के तरफ से हमारे पूर्व मुख्यमंत्री जो 2002 और 2017 के बीच में 15 साल लगातार बुक्यमंत्री थे श्री उक्रम इबोवी सिंग जी गए थे इस बैठक में वह आपसे अभी बात्चीत करेंगे उन्होंने क्या कहा और बैठक में क्या-क्या मुद्दे उठाए और उसके बाद में मैं साथ या आठ बिंदों गिनाओंगा जो कॉंग्रेस या बैठक के बुलाने के संदर्ब जो हमने बाते उठाई है मनीपूर के बारे में मैं वो उसको पड़ूंगा पहले इबोभी सिंग जी आपको संबोदेत करेंगे अ चाहने तयज़ा समद्देशाओ खॉडेशना करेंका अशूंग्यूंग्ट इसडोंग खॉड़ूंग ट्सकेह जिए हुड़ूंग्यूंग्दा ट्रूंग श्रूम ओन wanted me I was addicted there just immediate that that meeting is over I came here for meeting the rames and my colleagues other press friends this is most unfortunate on my part they are not giving the time which I know I cannot take much time even then just I don't अब्वाजिभ वजे वेट लो अब्वान्ग शीक्रव के लिए वेंगार, Türkiye काविभ या सक्ट्राइट्रायू हन्मुपन्वाजिए लुब है, वज़ और वन्वेटवीद यहा हम्मीने की लुफिवानाईखजी यहा ओंग्योंपनीट अमीमीडु हैंपीटी लुफिएग this type of meeting will be appropriate if the Honourable Prime Minister is here this type of meeting I don't know whether they are they does not like to and also then next I said that we thought that Manipur though it is a small tiny state but we hope that it's strategically bothering international border of Myanmar with India we thought that we are protecting our boundary but even today Honourable Prime Minister why he did not mention even a single word single tweet and fine Manipur is burning now it is almost more than 50 days we thought that election is election once election is over then Prime Minister is for the whole country including Manipur why he is not whether he is angry or not about Manipur or not that is we don't know why he is not the mention even a single word for Manipur then after that then after that you please finish finish I have no chance for expressing there are few important points which not much that is I would like to mention but I said that okay I will complete then when all other colleagues when they speak after that at least please give me some more extra concession since I belong from that particular Manipur so immediately after that his speech delivery I request at least three four three four minutes maximum five minutes then sorry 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 you can come meet me even two hours also that's why they are not giving time for me I thought this is unfortunate on my part so now what the ICC has given the line we have we should have to be across on this line this point the will be either read out or say a few words Shukriya Ibrahimovic Shukriya Ibrahimovic Shukriya Ibrahimovic Shukriya Ibrahimovic Shukriya Ibrahimovic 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 को बल्कि हमारे एक वरिष्ट और अनुभवी साथी और नेता को भी कि साथियों जैसा कि आप जानते हैं कि लगातार बावन दिन हुए है कि तीन मैं से कि हम मांग कर रहे हैं कि प्रधान मंत्री इस पर कुछ बोने कि तो हमारा पहला बिंदू जो है जो इबोभी सिंग जी ने भी आज उठाया जैसा कि उन्होंने आपको कहा है कि पहली बात यह है कि प्रधान मंत्री अपनी चुपी तोने ग्रिण मंत्री वहां जा चुके हैं आरे सेस ने भी एक लंबा एक बयान दिया है पर हमारे प्रधान मंत्री जो दुनिया भर की बात करते हैं सभी विश्यों पर अपने आपको विश्व गुरु मांते हैं मनिपूर के बारे में बावन दिन में उन्होंने एक शब्द भी नहीं कहा है तो हमारी पहली मांग है कि ब्रधान मंत्री क्रिप्या अपनी चुपी तोड़िये हैं दूसरी बात यह है कि यह सर्वद अलिया बैठक जो है बहतर होता कि इंफाल में होता एक मेसेज जाता एक संदेशा जाता एक संकेत देता कि जो मनिपूर की पीड़ा है वो देश की पीड़ा है मनिपूर की जो दर्द है वो देश की दर्द है पर यह बैठक दिल्ले में हुई पर यह बहतर होता कि यह बैठक इंफाल में होता अभी भी हम उमीद करते हैं कि अभी राश्ट्रिय दलों की बैठक इम्फाल में भी आयोजन किया जाएगा तीसरी बात बहुत मुहत्वपूर्ण बात है अलग-अलग ग्रूप है वहाँ मिलिटेंट ग्रूप उनके पास हत्यार है कहां से हत्यार आया है लूट के लूटे है हत्यार उनको हत्यार दिया भी जा रहा है कहां कहीं से तो हमारी तीसरी मांग है कि ये सारे मिलिटेंट ग्रूप बिना कोई बेदभाव के सारे मिलिटेंट ग्रूप के पास जो हत्यार है वो उनसे च्छिनना चाहिए सारे के सारे आम्ड मिलिटेंट ग्रूप के पास जो हत्यार है उनसे लेना चाहिए डिसार्म करना चाहिए और यह तत्काल होना चाहिए चौथा मांग हमारा है सीधा मांग है जब तक ये मुख्यमंत्री बिरेन सिंग मुख्यमंत्री रहेंगे तब तक मनिूर में कोई परिवर्तन की संभावना नहीं है परिवर्त मनिपूर में कोई शान्ति है कोई सद्धावना का जो रास्ता है के कलत नहीं हो सकता हुआ मुख्यमंत्री का इस्तीफा फोरण प्रधानमंत्री लें अब यह क्यों कह रहा है कि एक मुख्यों मंत्री ने खुद स्विकार रहा है कि उन्होंने खुद कहा है कि कि मैं इस्थिति को समभाल नहीं पाया इंसा बड़ा है गंबीर स्थिती है और मैं कुछ नहीं कर पाया और उन्होंने जंदा से माफी मांगी ऐसे हालात में बिरेन सिंग जी का मुख्यमंत्री रहना नामुम्किन है उन्होंने माफी मांगी है मनिपूर की लोगों से और 11 मार्च 2030 को 11 मार्च 2030 को जो कई सालों से 15 सालों से मेरे ख्याल में 14-15 सालों से सू जिसका नाम है सू सस्पेंशन ओफ ऑपरेशन्स यह केंद्र सरकार कि राज्य सरकार और मिलिटेंट ग्रूप तीनों के बीच में एक समझ होता है उसको सो कहते हैं सस्पेंशन ओफ ऑपरेशन कुछ शर्थ हैं उस पर उस शर्थ मानने के बाद ही यह समझ होता पर तीनों पक्ष केंद्र सरकार राज्य सरकार और मिलिटेंट ग्रूप उस पर हस्ताक्षर करते हैं कि ग्यारा मार्च दो हजार तेइस को मनमानी मुख्य मंत्री भी ने इस सम्जोते से इस सम्झोते को पार्ण करने से इनोंने इंकर कर दिए कि हम सजान नहीं पहचानते नहीं राज्य सर्कार का है और यह посмотрим क्यों कि यह समझोता लागू नहीं होगा हालां कि अमिच्छा जी की मंत्रा लें ने उसका खंडन किया उन्होंने बयान भी दिया कि हमारे लिए यह इसको स्विकारते नहीं है और मुख्य मंत्री ने अपने आप मनमर्जी कह दिया कि यह समझोता हम पैचानते नहीं हैं हम स्विकारते नहीं हैं अरे जहां हस्ताक्षर केंदे सरकार का है वो मिलिटेंट ग्रूप तो छोड़िये केंदे सरकार का हस्ताक्षर है और ग्रोमंत्राला ही कहता है वरिश अधिकारी कहते हैं कि राजय सरकार ने गलत किया यह 11 मार्च 2023 को इनों ने हुआ पर डैमेज तो हो गया था तो इन हालात में इस संदर में इस प्रिष्ट भूमी में मुख्य मंत्री का रहना मनिपूर की जनता के हित में नहीं है कोई समझोता नहीं हो सकता कोई कारवाई नहीं हो सकती अमन शांती सद्भावना लौट नहीं आएगी कि तो कॉंग्रेस पार्टी की चौथ हमारी मांग है कि मुख्य मंत्री को तुरंथ बदलना चाहिए पांच्वा ये बार-बार कह रहे हैं मनिपूर में नक्षा नहीं बदल सकता बदलना नहीं चाहिए कि इस पर हम समझोता नहीं करेंगे मनिपूर की सिमाएं पवित्र हैं मनिपूर की एकता पवित्र हैं यह सर्वोपरी है नक्षा बदलने की कोशिश नहीं होनी चाहिए जो कुछ कारवाई होनी है सम्विधान की तहत सम्विधान के प्रावधानों के आदार पर होना चाहिए छटा मांग यह है कि मनिपूर हमारी देश की एकता को दर्शाता है अनेकता को दर्शाता है और एकता को भी दर्शाता है अनेकता में एकता को पर अलग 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 समुदाई के अलग अलग शिकायत है अलग अलग मांग इनको सुनना चाहिए सम्वेधन शील तरीके से सुनना चाहिए जिस तरीके से बन मोन सINGH जी जब प्रधान मंतरी थे और इबोवी सिंग जी मुख्य मंतरी थे सबी को सुनिये सब के अपनी मांग है सबको सुनिये, सबको बिठाइये और एक आम सहमती बनाइये सर्वसमती नहीं बन सकती अनेकता में पर एक आम सहमती बन सकती है तो आम सहमती बनाने की कोशिश की जाने चाहिए इसके प्रयास होने चाहिए और इसका एक रोड मैप टे करना चाहिए मेते ही हो, नागा हो, कुकी हो ऐसे तो मनिपूर में 35 ऐसे समुदाई हैं तो सब को सुनकर एक आम सहमती बनने की जरूरत है एक सम्वेदन शील तरीके से करना चाहिए ऐसा नहीं कि ये कर है लीजिये या भागिये ये नहीं होना चाहिए समय लगेगा पर येही एक रास्ता है साथवा पॉइंट जो है आज मनिपूर में दो मुख्य राजियमार्ग है नाशनल हाइवे राजमार्ग है स्टेट हाइवे तो है बड़ दो मेन नैशनल हाइवे और ये मुशकिल से कुछ मिनिटों तक खुले रहते है दोनो हाइवे ब्लोकेड हो चुके है दोनों हाइवे में लोगों का आना जाना और जो रोजाना के इस्तिमाल के लिए जो जरूरत पड़ती है लोगों को essential commodities की जो अनिवार बस्तु है लोगों के लिए परिवारों के लिए आज वो मुश्किल सभी परिवार मुश्किल में है क्योंकि ये highway को blocket किया गया है कौन blocket किया गया है वो अलग बात है किसने किया है वो अलग बात है पर केंजर सरकार की जिमेदारी बनती है क्योंकि ये national highway या raja की सडके नहीं है ये राजमार के national highway है तोmanas कुछ ना कुछ केंजर सरकार से कारवाई होनी चाहिए कि यह दो दो नैशनल हाइवे हैं इसको हमेशा 24 गंटे यह ओपन रहना चाहिए इसमें लोगों को आना जाना अनिवारी पदारतों का लेना देना ट्रकों को आना जाना यह संभव हो सके और आखिर में आठवा पॉइंट यह है पचास हजार लोग आज कैम्प में रह रहे हैं पचास हजार लोग लाखों लोग विस्तापित हुए हैं बहिलाए हैं बुज़ूर्ग हैं बच्चे हैं कुछ मुआवजे का बंदोबस्त किया गया है पर कॉंग्रेस पार्टी का मानना है कि जो कुछ अभी तक मुआवजा की घोशना हुई है वो अपर्याप्त है और सही धंग से अनुमान लगाना चाहिए और जो कॉंपेंसेशन पैकेज है रिलीफ के लिए रिहाबिलिटेशन के लिए पुनरवास के लिए पुनरस्तापन के लिए रिसेटल्मेंट के लिए उसकी भी घोशना होने की जरूरत है तो साथियों हमारे कॉंग्रेस पार्टी के ओर से अगर हमारे तीन बार जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं मनिपूर के वरिशनेता उत्तर पूर्वी राज्यों के वरिशनेता भारत के वरिशनेता अगर उनको पंद्रा मिनिट का समय मिलता तो यह सब पॉइंट वो ग्रहमंत्री के सामने रखते हैं उनको मुश्किल से साथ-ाथ मिनिट मिला है पर यह हमारी मांगे थी अच्छा है जैसा कि इबोबी सिंग जी ने कहा पहले ही उन्होंने कहा कि कि 52 दिनों के बाद शुक्र है कि सर्वधलिय बैठक बुलाई गई है हिए आपको याद होगा पहले दिन से म portion ordu मांगर रहा हूं कि सर्वधलिय प्रतिनी मंदल जाना चाहिए मानिपुर को पहले से मैं मांग कर रहा हूं तीं चा चार माउं चार माही से मैं मांग कर रहा हूँ तो अच्छा है बावन दिनों के बाद ये बैठक हुई है पर ये छोटी सी एक शुरुवात है हम उमिद रखते हैं कि प्रधान मंत्री जब इजिप्ट से लोटेंगे अपना बहुमूल ये समय मनिपूर पर थोड़ा देनी का कश्ट करेंगे और एक गंभीर तरीके से आज जो बैठक हुई है वो एक आपचारिकता थी वो करना था हेडलाइन मिल गया ओल पार्टी मीटिंग कॉल बाइव मिनिस्टर है ये जो मामला है ये हेडलाइन से सुल्जेगा नहीं है मेहनत करने की जरूरत है लोगों को सुनने की जरूरत है बड़े दिल की जरूरत है और सरकार सही ढंग से शासन करें जो आज के मुख्यमंत्री देने के स्थिती में नहीं है उसको पैचारना भी बहुत जरूरी है शुक्रिया कोई सवाल हैं तो हाजी कलता से नहीं है Präsident को तमाम नेता थे उन्हें मपनीपुर से आना चाहिए था जो पार्डी के निता थे मुनमने पोसाना चीए ता अगर समुझदन ermsy बैठा कनी थी तो कि एक मातर आप इने ता थे वहां से मनिपूर से और क्या ग्रहमंत्री को बाकी सब के मुकाबले आप से अलग से भी बात करनी चाहिए थी क्या आप पूमीत थी या येस अ दी फॉम दी अदर को लिख विवेक अबरो एना इस वन कर विवेश क्टैरिय रूम आप ये बानाप लूम झाथामगान के ट्रूम्ति अच। इजैसंडें ज हुआ लूम आपनापट्यों हएंा से कि लिवेश हूमनेपूर एंज विवेशनक। नी फुवेशन लूमनेपूर लूमनेपूर नुवेशन अफैटन and some other other political party also they also suggested and I don't know I thought and I repeatedly request him since I belong from Manipur what is suffering there yes you people also may know but I know more and how to bring normalcy I started suggestion this all arm whether irrespective of military or let anybody arms should be this arm immediately and also I say that India is for largest military power in the world if central government is determined and committed you from this day should have to be disarm all whom so ever anybody disarm then if they are not followed the one from the home ministry then extension action should be started so like this some of the words may be embarrassed to the to them so they may not like to further speak to me from my side whatever I say they may not be happy it seems like that and what I feel पूचा है कि नहेंके अइवल आश्के बैटक में मंधृ साल तक रहे मुक्छमंत्री थे हैं और एक माधर्न विक्ति एे मनिपूर के तसारो औरूंको साथ आ्ठबरेंट दिए ये इबोबी सिंग जी का अपमान है। कॉंग्रेस पार्टी का अपमान है। और मनिपूर का अपमान है। Sir, I wanted to know, since you wanted 3-4 minutes towards the end which you were denied, were you able to put across all your points or not, and what assurance did the Home Minister give to all the representatives of various parties on how to bring about peace? Was there any road map that was presented? No, those road map in a suggestion I started saying by the time he may not like to listen what I suggested. I don't know that is for what reason and when I speech, deliver my speech, number of things you know which you have visited, you also know what is happening in the different relief camps. And also, with all due regard, I don't like to say from my word. Some within the camp, even some women started delivering all these things. Some embarrassing what I say, lot of other things also I say that. Before conclusion, some suggestion as Jayamji already read out here. These are all suggestion. We are not coming here for political gain. We want peace. This is not the time, even I mentioned this is also, this is not time for political eyes. We are not coming for any type of credit. Just we want bring normancy, restoration of normancy, peace, and we should have to be co-exist something like that. I say that but I don't know. And at the end, I repeatedly request him, please give me at least some consistent for me since I belong from that particular Manipur state, give me at least five minutes or at least three minutes. Then he said that Iboviji will give you whatever you want, maybe one hour, two hour, let us meet separately. I know he didn't say about what my future course of action. Sir, we are also learning that DMK demanded on constitution of a truth commission. So what was Home Minister's response to that? And was there any discussion related to that meeting with PM could happen in near future? That is also, he didn't mention. He didn't mention that is also. Sir, Sir, Neerajhu New Jet in India say, that in your 8 points, you asked that Manipur C.E.M. will be replaced. One or any other thing, he also asked that Manipur will be placed in Manipur. Does Congress have no respect for this? I have said, listen to my words in the right way. Now I have said, listen to you. I've said that we want to change the mandri to change. That it will be taken to their own attitude. We don't say anything. They are the mandri. If we remain on the mandri, if we remain on the mandri, then there will be no purpose in Manipur. में कोई संभावना नहीं है अगले बढ़ने के जो हमने कहा है बिल्कुल साथ तोर मरोड कर आप इसको अलग-अलग अर्थमत डूंडेगा मुख्यमंत्री का इस्तीफा तुरंथ हम मांग रहे हैं अजी ने ने या चोड़ा या रहा है और कुछ ओके रैंक यू